हो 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 नेक्स्स कंटेस्टेंट आजाईए हाई सार हाई नमस्ते माइडम जी नमस्ते क्या नाम है आपका जी मैं मेरा नाम साउरेंड एक्टर है कहां से आया हुआ मैं बहुत दूर साया हूं मैं मैं क्या करूं मैं आप लोग बीच में आया हूं मैं प्लीज मुझे मुझे मोका दीजिये मैं आप क्या करते हैं? मैं एक बहुत गरीब घर के हूँ और मेरी मा बकरी चराती है और मैं भी बकरी चराया करताथा एक दिन की वाद है कि मेरी मा बकरी चराया करती थी और मुझे अच्छा नहीं लगता था मैंने एक रोज बोला मैं तुम बकरी मत चराओ मुझे चराने दो बकरी तो मैंने बकरी चराना शुरू कर दिया और चराता था बकरी और कभी कभी मेरी मा भी बकरी चराया करती थी और एक दिन की बात है कि एक आदमी आया और बहुत बहुत अच्छे आदमी थे वो बोला आर मुझे लगा कि यह आदमी मुझसे मजा कर रहा है आप लोग जाने ही रहे हैं मैं गाओं समाज में जब कोई आदमी कलकारी छेत्रे में जाएगा तो लोग उसे बहुत कमेंट करते हैं बहुत हसते हैं कहते हैं कि यह एक पागल आदमी है तो मैंने सोचा कि यह मुझे उल्लू में एक बहुत अच्छा लगा मैं तो मैं आप लोग के बीच देने आया हूं और मैं मुंबई सिधे आया और यहां पर जब मैं मुंबई आया तो मुझे सब आदमी एक ही सकल में नजर आने लगा क्यूंकि मैं गाओं के रहने वाला हूं और मुंबई इतना बड़ा सहर है जब मैंने कुछ नई बुझाया तो मैंने कुछ काम धंदा करने के लिए सुचने लगा और मा बोलती थी बेटे तुम कैसे हो मैं तो काम करता था और फिर भी मैं एपनी मा का बोलता था के मा मैं बहुत अच्छा आदमी हूं अब बहुत अच्छे हैं और मैं जब आया तो मेरी मां के लिए मैं एक आप लोग बीच गाना गाऊंगा जो मेरी मां सुन रही होगी तो बहुत अच्छा लागेगा सर यही बात है कि मैं आप लोग बीच आ गया हूं प्लीच मुझे एक बर मुका दीजिए और भाई लोग आपको देखके मुझे लगते कि काश मुझे मैं ऐसा है ऐसी हिम्मत होती है मेरे दिल से ये दुआ है कि आपको इस थिती में कभी फिर से होना न पड़े देखिए एक बात तो आपको ये बात हमें बतानी पड़ेगी और वो दिन दूर नहीं है कि लोगों का नजरिया आपके लिए बदल जाएगा और एक सुपस्टार के रूप में आपको दुनिया जरूर देखेगी बेकोज इंडिन आइडल ने आपको वो मंच दिया आपकर जो सपना है अगर आप सची मन से देते हैं वो सपना और आप उतने काबिल हैं वो सपना देखने के तो डेफिनेटली हम आपको आगे लेके जाएंगे ये पक्का वादा है अगर आप डिजर्व करते हैं तो क्या गाना गाने वाले हैं मैं जो गाना गाने जा रहा हूं सर बहुत दर्द भरी गाना है सर आज यह जो गाना सुनेंगे ओभी रोप पड़ेंगे सर आप लोग भी इस गाने को सुनकर सर रोप पड़िएगा सर पूरे देश रोप पड़ेगा सर प्लीज सर मेरे वीडियो को आप लोग लाइक करिएग सर पूरे हिंदुस्तान रुएगा सर एक हाक्या आपका सॉंग चलिए जरूर सुनते हैं ओके साराम ब्रदर गुड़ लग कितनी महाबड है मेरे दिल में कैसे बताओं उसे कैसे बताओं उसे दिवानगी ने पागल किया है कैसे दिखाओं उसे मिटाने से भी ना मिटेगी मेरी दस्ता कैसे बताओं उसे बताओं उसे बताओं उसे कैसे बताओं उसे बताओं उसे बताओं उसे बताओं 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 Oh, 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 oh दिवान की ने पागल किया है कैसे दिखाओं उसे कैसे दिखाओं उसे मिटाने से भी ना मिटेगी मेरी मेरे दिल से ये दुआ है कि आपको इस थिती में कभी फिर से होना न पड़े एक्स्ट्रॉड्री जब भी ये गाना कोई गाता है तो मेरे भाई की आदा जबती ये संगीत कहा सीखा कैसे सीखा कौन सी गलियों में क्या तुमारी आवाज में प्यूरिटी है क्या साद्गी है क्या मासूमियत है कुछ ऐसी जलकी है तुमारी आवाज में जो इस हिंदुस्तान को हिला देंगी और मैं मेरा दावा है कौन इंडियन आडल बनेगा पता नहीं लेकिन इंडियन आडल ग्यारा दो बन चुको है तुमारी आवाज इसका मतलब पते क्या है संही तुम थेटरोंड में आरे लेकिर किया सार हका है मैं बहुत दूरस आया हूं मैं मैं क्या करूं मैं आप लोगे पीछ म मैं आया हूं मैं प्लीज मुझे मोका दैजये मैं आप क्या करते हैं? मैं एक बहुत गरीब घर के हूँ और मेरी मा बकरी चराती है और मैं भी बकरी चराया करता था एक दिन की वाद है कि मेरी मा बकरी चराया करती थी और मुझे अच्छा नहीं लगता था मैंने एक रोज बोला मैं तुब बकरी मत चराओ मुझे चराने दो बकरी तो मैंने बकरी चलना शुरू कर दिया और चलाता था बकरी अकभी-कभी मेरी मा भी बकरी चलाया करती थी और एक दिन की बात है कि एक आदमी आया और बहुत बहुत अच्छे आदमी थे वो बोला आरे भाई तुम इतने अच्छे तुम गाना गाते हो क्यों नहीं इंडियन आइडियल में एक बार ट्राई कर लेते हो तो मैंने उस वक्त इंडियन आइडियल के बारे में कुछ नहीं जानता था मुझे लगा कि आदमी मुझे मजा कर रहा है आप लोग जान रहे हैं मैं गाओं समाज में जब कोई आदमी कलकारी छेत्र में जाएगा तो लोग उसे बहुत कमेंड करते हैं बहुत टहसते हैं कहते हैं कि यह पागल आदमी है तो मैंने सोचा कि यह मुझे उल्लू बना रहा है, मुझे पागल बना रहा है, लेकिन मैं गाओं के रहने वाला हूँ, लेकिन वो बोला एक बार और, अरे भाई, तुम बहुत अच्छे गाते हो, क्यूं नहीं, तुम इंडियन आइडियल में एक बार जागा टडाई करता है ओडिशन जागो दो, सीजन 2014 चल रहा है, तो मैंने इस चीज को फिर पढखा, समझा, तो बहुत अच्छा लगा मैं, तो मैं आप लोग के बीचे ओडिशन देने आया हूँ, और मैं मुंबई सिधे आया, और यहाँ पर जब मैं मुंबई आया, तो मुझे सब आदमी एक ही सकल में नजर आने लगा, क्योंकि मैं गाओं के रहने वाला हूँ, और मुंबई इतना बड़ा सखर है, जब मैंने कुछ नई बुझाया, तो मैंने कुछ काम धंदा करने के लिए सुचने लगा, और मा बोलती थी, बेटे तुम कैसे हो, मैं तो काम करता था, और फिर भी मै मैं अपनी मा का बोलता था कि मा मैं बहुत अच्छा आदमी हूँ, अब बहुत अच्छे से रह रहा हूँ, मैं यहां के लोग बहुत अच्छे हैं, और मैं जब आया तो मेरी मा के लिए मैं एक आप लोग बीच गाना गाऊंगा, जो मेरी मा सुन रही होगी, तो बहुत आप जो कर रही हो वो मेनत का काम है, वो इमानदारी का काम है, वो सच्चाई का काम है, वो कला का काम है आपको देख के मुझे लगते हैं कि काश मुझे मैं ऐसा है, ऐसी हिम्मत होती है मेरे दिल से ये दुआ है कि आपको इस थिती में कभी फिर से होना न पड़े देखिए, एक बात तो आपको ये बात हमें बतानी पड़ेगी, और वो दिन दूर नहीं है कि लोगों का नजरिया आपके लिए बदल जाएगा, और एक सुपरस्टार के रूप में आपको दुनिया जरूर देखेगी, बेकोज इंडिन आइडल ने आपको वो मंच दिया. अगर आप सच्ची मन से देते हैं वो सपना और आप उतने काबिल हैं वो सपना देखने के, तो definitely हम आपको आगे लेके जाएंगे, यह पक्का वादा है, अगर आप देजऱ्ो करते हैं, तो क्या गाना गाने बाले हैं? मैं जो गाना गाने जा रहा हूं सर बहुत दर्द भरी गाना है सर आज यह जो गाना सुनेंगे वह भी रोप पड़ेंगे सर आप लोग भी इस गाने को सुनकर सर रोप पड़िएगा सर पूरे देश रोप पड़ेगा सर प्लीज सर मेरे वीडियो को आप लोग लाइक सरे हां ang जली जरूर सुनते हैं कि तूने जो कम आया तूने जो कमाया है तूने जो कमाया है वहा दूस राये खाए और क्या गोल बाबू खाली हाथ आया है तु खाली हाथ जाएगा तूने जो कमाया है तूने जो कमाया है तूने जो कम आया है वो दूत जाएगा खाली हात आया है तो खाली हात जाएगा खाली हात आया है तो खाली हात जाएगा आप सभी से जब दलकिये सांसे है तब दलकिये रिष्टा है क्यों जब तक सांस है तभी तक रिष्टा है सांस खता तो घर है उठा कर इस समसान में चलाया जाता है इसलिए कहते हैं जब दलकिये सांते हैं क्यों जब दलकिये सांसे है हम जानते हैं कि कब है कब नहीं कोई दे जानता है जब दलकिये सांसे हैं तब दलकिये रिष्टा है जब दलकिये सांसे हैं तब दलकिये रिष्टा हैं जब दलकिये रिष्टा हैं आँ सांस छूट जाएगा सांस छूट जाएगा रिष्टा चूट जाएगा सांस छूट जाएगा रिष्टा चूट जाएगा तूने जो कमाया है वो रुत नहीं थाएगा खाली हाथ आया है तून खाली हाथ जाएगा सभी लोगों से बनाके क्यूं भी गाला दे बनाके क्यूं भी गाला दे भी गाला दे शीवा जितने लोग है तो आप आसना लराई करता हैं इसके लिए बस एकी जीज़ कहेंगा जो लोग एक दूश्रे को दुश्मन समझते हैं दोस्त न समझते हैं तो एक बात हमारी याद रखेगा कि अगर हम हम दोस्त नहीं बना सकते तो दुश्मन बनाने का भी मुझे कोई होई है कि जमी पे आए हैं जमी पे देख लेते हैं चलो हम भी आज बुलंदी से उतर कर देख लेते हैं अरे जो कहते थे कि तुम पड़ और तुम्हारे लिए जान देदेगे चलो हम और दोस्तों को आज मागा देख लेते हैं आज की दुनिया रुपेज भया बहुत अलग हो चुगी है घर में जब पत्नी आती है तो माता पिता को लगा लाज़ी चा जहना सुरू हो जाता है बस एक लरकी एक घर को अगर चाहे तो सवाव सकती है चाहे तो गरवाद कर सकती है इसलिए कभी भी अपने माता पिता का दिल न दुखाईए कभी अपने चाहने वालों को न सटाईए जिसे अपने माता पिता से तलिक भी प्यार नहीं है कि जिने अपने माता पिता से तनिक भी प्यार नहीं है उन्हें इस दुनिया में जीने का अधिकार नहीं है तूने सब के जगत रगा हर समय रहे हो तूने सब के जगत रगा हर समय रहे हो तूने सब के जगत रगा हर समय रहे हो बाद मरने के तुझको कोई रख न पाएगा बाद मरने के तुझको कोई रख न पाएगा तूने जो कमाया तूने जो कमाया है हो तूने सब के जगत रगा हर समय रहे हो बाद मरने के तुझको क्योंकि बस एक ही चीज़ कहें है के बाद मरने के तुझको बाद मरने के तुझको पैसा न लेके जाएगा बाद मरने के तुझको पैसा न पाएगा तूने जो कमाया है तूने जो कमाया है हो दूद रहाएगा और इसी में कहें है सभी लोगां से जितने लोगां जागा जागा बंदली वो पस्तित हुए आयो ज़द्धाम की धरती पर उन सभी से बस्तिकी बात कहिए है छोड़ेगे रहा हम तेरा साथ को साथिं बरते जंगं ते जगर छोड़ेगे रहं ने झान तक छोड़ेगे हम तेरा साथ को तना मन्हें जबहुआ अगले जटना मेरे आगले जटना मेरे आती जञा हम वैसे जड़ेगे जड़ना तक भी माधिले पाते जाओं गया है करने ते हैं इसकी इवाट करोगें वह दिए था क्याम कैना है शोड़िया शीयाम पूता है, लिए रहा है कि युद्स अधैत, कि अधी जाना है, आफ ब बुलो आफ आफ लुना आफ लुना यहीं साथ लाया था तो यहीं लेके जाएगा आप सब लोग। कि यहीं साथ लाया था तुँ राम सत्त है सबको यहीं लेके जाएगा अगर अच्छा जया हो बहुन तो जोतार ताली भर आशिर वाद आप सभी से चाहिए क्या बात वा मुल्या कि दो है प्राइब कर दो कौन इंडियन आडल बनेगा पता ने लेकिन इंडियन आडल ग्यारा दो बन चुका है तुमारी आवास इसका मतलब पते क्या है सनी तुम थेटराण में आ रहे हो